इस वीडियो में हम लोग example देखेंगे operators का तो normally हम लोग operators को example में देखने के लिए क्या करेंगे पहले तो हम arithmetic operator को example में देख लेते arithmetic, m-a-t-i-c, arithmetic operators इसके example कैसे देखेंगे, देखिए पहले तो हम लोग कोई variable बना लते, dim a और comma b b भी declare करते as integer, ठीक है? तो दोनों variable एक साथ बना लिया, और a का value कितना माल लिया? एक, दो, और b का value साथ माल लिया जो हम वहाँ example रखेंगे तो वही example ले रहे हैं तो हम सबसे पहले console.rightline और इसमें लिखते हैं, rightline में लिखते हैं, addition देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, a plus b m% का यहाँ पर इस्तेमाल कर लेते हैं, ताके वह concatenation का काम पूरा हो जाएं semi column लगता नहीं है, गल्दी से मैंने लगा दिया तो पहले यह चीज़ हो गया, और इसके बाद हम लोग एक और देख लेते हैं पावर, तो पावर के लिए लगाते हैं, उल्टा कर देते हैं इसको, तो बी पे पावर, कैरेट का साइन, a, ऐसो लिखते हैं, तो देखो, पावर कैसे ओटपूट देगा, चेक करो, ओटपूट क्या आता है, देखो, 49 ओटपूट आना चाहिए, 49 देखो, पावर में आ र दोल है, माइनस कर देगा, इस तरह से और भी हैं, इन्टू के लिए, और भी हैं, डिविजन के लिए, फ्लोर डिविजन के लिए, और मैं यहाँ पर इसको आपका नाम बता देता हूँ, मॉल्टिप्लाए, इसको नाम हो गया, डिविजन, और इसमें कर देते हैं, फ्लोर देविजन, जीरो पॉइंट कुछ है, क्योंकि यहाँ जीरो पॉइंट कुछ है, मैं वैलू पलट दूँ, तो साइद सॉल्यूशन आजएगा आपको, बी बाए, तो यहाँ पे भी कर देते हैं, बी बाए, तो साइद आपको सुझ में आएगा, कि 3 आएगा, 3.5 आएगा, ने नाम सामने आ जाए, तो उनके लिए, comparison, RISON, operator, ठीक है, comparison operator भी इस दो से होता है, तो comparison operator क्या करेगा, console.rightline, readline नहीं, rightline, rightline, और यहाँ पे आपने चेक करना है, equal को, ठीक है, is equal, ऐसे मैं यहाँ पे एक word लिखता हूँ, is equal, is equal to, और उसके बाद मैं यहाँ पे, क्या करू sorry, यह enter हो गया, यहाँ पे, and का sign, और यहाँ पर, क्या a बराबर है, बराबर है b के, ऐसे, ठीक है, और ऐसे मैं कई और examples, is equal to के बाद, greater than, is greater than, sorry, is greater than, तो इसमें greater than का sign लगेगा, is less than, फिर less than का sign लगेगा, is greater than equal to, is less than equal to, ठीक है, और not equal to, तो इसमें लिखेंगे, is not equal to, not equal to, ठीक है, और यहाँ गया, is less than equal to, ठीक है, और यहाँ गया, greater than, मैं सबको example में ले रहाँ, than equal to, और यहाँ गया, less than, safe less than, equal नहीं चेक करेगा, चलो, अब इसको प्रेंट करके चेक करते हैं, कि क्या यह सब काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो देखो, कुछ error है क्या, नहीं, यह, इसमें तो ठीक ठाक आया है, इसके बाद, कुछ error है, अच्छा, मैं आपको बताओ, एक चीज बहुत important है, वो यह है, कि यह वाला जो condition है, इसका output लेने के लिए आपको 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 आपको, यहां तक ठीक आपको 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 आपक सब ठीक किया यह बराबर है दो और साथ बराबर नहीं है तो ये छोटा है है क्या ये बरा है पॉल्स होगया क्या ये बराबर नहीं है फ्ल्स PB operator भी हम दिखा देते हैं, assignment operator कैसे काम करना है, देखो console.rightline rightline और इसके बाद देखो, यहाँ पर assignment operators कैसे काम करने हैं, तो assignment operator में हम क्या क्या बता सकते हैं, addition assignment एक बता देते हैं, बाकी आप समझ लिजेगा ठीक है, a plus equal to 10 या 20 तो इसको आपको घेड़ना पड़ेगा नहीं, तो यहाँ पर देगा, ठीक है, मैं पहले यहां पर कर देता हूँ, और उसके बाद मैं एक value को print कर लेता हूँ, यह भी हो जाएगा, ठीक है, तो मैंने इहाँ पहले क्या किया, पहले यहां पर कर लिया बाद में एक प्रिंट कर दिया तो एक अवल्यू कितना आना चाहिए अब एनिवन बाइस दो पहले से है बीस और जुर गया तो लास्ट जो लाइन आएगा हो क्या आएगा बाइस आएगा हो अजिशन इसमें वह कॉमा लिख दिया मैंने कॉन्क्रटिनेशन एम पर्षेंट के तौर पे यह तो वह और इस चीज को समझें के लिए कि आपरेटर कैसे काम करते हैं इस तरीगे नहийं ह ciudadने काम होगा नहीं है यह अश्य देटा कर देखेजिजा कि मान लोगो बात करते हैं, कैसी में को यूजर से डेता होता है यह देटा यूजर से लेना है, डेकी देटा पॉर लेना हो गोगा यूजर से लेना होगा is equal to अगर हम data users लेना तो लिखना console.readline readline का काम होता है लेना input का काम होता है और rightline का काम होता है output देना तो a का value हो गया अब b का value इस दो से console.rightline अब आप चाहो तो कोई message लिख सकते हो line कोई message लिख सकते हो अगर आप चाहो तो लिख सकते हो साइध मुझे लगता है कि यहीं लिख सकते हैं enter your enter first number और यहां लिखते हैं enter नहीं यहां नहीं लिख सकते हैं sorry एक मेट next level character ठीक है नहीं करना है आपको पहले एक console लिखना है output के लिए console.right line और यहां लिखना है enter first number enter first number एक number मिला हमको और आप इसके बाद फिर से इसी तरह से एक और console एक के बाद यहां पर डाल सकते हैं enter second number तो इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे total नाम का variable बनाएंगे जो कि हम यहीं पर declare कर सकते हैं total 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 ठीक है और इसके बाद यहां पर total is equal to a plus b तो इस बाद जो a और value आ रहा है b का value आ रहा है वो user देगा हम नहीं देगे यूजर देगा तो इसके बाद हम इसका output ले सकते हैं console.right line line और लिखते हैं total is equal to m percent और यहां पर डाल देते हैं इससे क्या हुआ अब दो दो कोई भी नंबर यूजर देगा तो इसको जोड सकते हैं देखो बड़ा से बड़ा नंबर है क्यूंकि इंटीजर का रेंज का अच्छा होता है तो हम इसको यूजर कर सकते हैं हम यहां पर 254 डाला और बाकि 44 तो दुनों भी लाएकर 295 हुआ दिखा आपको तो यह छोटा सा प्रोडाम आपको यह दिखा रहा है कि आप इसको इसको यूजर से इंपुट ले सकते हैं इसको यूजर से इंपुट का भी पार्ट पे बात किया इसको पर बात किया और ऑपरेटर के एक्जामपल भी देखे इससे पहले वीडियो में हम लोग ऑपरेटर को समझा भी था और इसके नोट्स भी बनाए थे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई